परिचय जब भी हम किसी वस्तु को गती प्रदान करते हैं, जैसे अपनी पैंसिल का प्रियोग लिखने में करते हैं, या फिर हम चलते हैं, तो हम बल का प्रियोग करते हैं. जड़ा सोचो कि कितनी बार हम अपने कागस को खो देंगे अगर जड़त्व सकोईस्थिर नहीं रखता उद्देश्य इस पाठ के अंद में आप निम्न करदे में सक्षम हो जाएंगे बल को परिभाशित करना संतुलित एवं असंतुलित बल में भेत करना न्यूटन की गती के नियम समझना वस्तु पर लगाए गए बल तथा उसकी गती की अवस्था में संबंध ग्याद करना समवेग संदक्षन को समझना बल और उसके प्रकार जब किसी वस्तु पर बल का प्रियोग होता है तो वह वस्तु की दिशा गती या आकार में परिवर्तन का कारण होता है अताहा बल को इस प्रकार परिभाशित कर सकते हैं बल कोई भी प्रभाव होता है जो किसी वस्तु की गती दिशा या उसके आकार में परिवर्तन करता है बल एक सदिश राशी है बल दो प्रकार के होते हैं संतुलित एवं असंतुलित बल जब किसी वस्तु पर दो बल विप्रीद दिशा में लगते हैं किन्तो फिर भी वह वस्तु अपने स्थिती परिवर्तित नहीं करती है तो उसको संतुलित बल कहते हैं उधारण किसी पिंड को एक समान बल से दोनों तरफ से धकेलना। असंतुलित बल वह बल है जब किसी वस्तु पर एक समान विपरीत बल नहीं लगता, किन्तो फिर भी वह वस्तु की इस्तिती को परिवर्तित कर देता है। उधारण, जब किसी पिंड को अधिक बल के साथ एक तरफ से धकिला जाता है. न्यूटन का गती का प्रथम नियम पुस्तक सौता ही गती नहीं करेगी, वह अपनी वराम आवस्था को तब परिवर्थित करेगी, जब हाथ का बल उस पर लगेगा. यह गती के प्रथम नियम की व्याख्या करता है. गती का प्रथम नियम दर्शाता है कि एक वस्तू अपनी स्थिर अवस्था में बनी रहेगी, तथा वह वस्तू गती की अवस्था में तब तक नहीं आएगी, जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कारेरत ना हो. न्यूटन के गती के प्रथम नियम के उप्योग जब एक मोटर बस अचानक चलती है तो यात्री जड़त्व के कारण पीछे की तरफ जुग जाते हैं यात्री व्रामा वस्था में तब भी रहने का प्रयास करते हैं जब मोटर बस गतिमान होती है जड़त्व वस्थू का वह गुण होता है जिसके कारण वह अपनी व्रामा वस्था या एक समान गती में परिवर्तन का विरोध करता है द्रवेमान किसी वस्तू के जड़त्व की माप है किसी वस्तू का द्रवेमान जितना अधिक होगा उसका जड़त्व भी उतना ही अधिक होगा उधारण, जब मोटर कार अचानक से रुखती है तो चाहलak जड़त्व के कारण आगे की तरफ जुख जाता है जड़त्व के कारण ही यात्री गतिमान अवस्था में तब भी रहने का प्रयास करते हैं जब मोटर बस रुख जाती है न्यूटन का गती का दूसरा नियम Newton का गती का दूसरा नियम दर्शाता है कि किसी वस्तू पर लगने वाला बल उस वस्तू के द्रविमान तथा लगाए गए बल की दिशा में उत्पन त्वरण के सीधे समानू पातिक होता है F बराबर M गुणा A जहां F बराबर बल, M बराबर द्रविमान और A बराबर तवरण है बल के मातरक बल का SI मातरक न्यूटन है न्यूटन को इस प्रकार परिभाशित कर सकते हैं कि एक न्यूटन किसी एक किलोग्राम द्रविमान वाली वस्तू में एक M बटे S वर्ग यानी मीटर प्रतिसकेंड वर्ग का तवरण उत्पन करने के लिए लगाएगाए बल के बराबर होता है मातरक बराबर केजी M बटे S वर्ग यानी किलोग्राम मीटर प्रतिसकेंड वर्ग या न्यूटन 1000 किलोग्राम द्रविमान वाली वस्तू में 0.5 M बटा S वर्ग का तवरण उत्पन करने के लिए आविशक बल की गणना करो F बराबर 1000 गुणा 0.5 बराबर 500 N बटे KG M बटे S वर्ग न्यूटन के गती के दूसरे नियम के उप्योग क्रिकिट में खिलाडी गेंद को पकड़ने यानी कैच करने के साथ अपने हाथ को नीचे लाते हैं क्योंकि इस से गेंद का तवरण घर्टा जाता है तथा गेंद को रोकने के लिए बहुत कम बल लगाना पड़ता है समवेख गती में द्रवेमान को समवेख कहते हैं P बराबर M गुणा V जहां P बराबर समवेख M बराबर वस्तू का द्रवेमान और V बराबर वस्तू का वेख है समवेख का SI मातरक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड है अताह द्रवेमान तथा वेख के सन्युक्त प्रभाव को समवेख कहते हैं यहां एक सदिश राशी है किसी वस्तू के समवेख में परिवर्तन उस वस्तू पर बल की दिशा में लगने वाले असंतुलित बल के समानुपाती होता है गती के दूसरे नियम की गणना किसी वस्तू का समवेख में परिवर्तन उस वस्तू पर बल की दिशा में लगने वाले असंतुलित बल के समानुपाती होता है माना की आरंभिक समवेख P1 बराबर MU है और माना की अंतिम समवेख P2 बराबर MV है अता समवेख में परिवर्तन की दर बराबर होगी M गुणा V घटा U बटे T के बल बराबर K गुणा M V घटा U बटे T जो की बराबर होगा KMA के जहां K एक अनुपातिकता इस्तरांख है न्यूटन का गती का तीसरा नियम जब एक वस्तू दूसरी वस्तू पर बल लगाती है तब दूसरी वस्तू भी पहली वस्तू पर समान एवं विपरीत बल लगाती है प्रतिक्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है Newton के गती के तीसरे नियम को समझने के उधारण हम चलते कैसे हैं? जब हम जमीन पर चलते हैं तो हमारे पैर जमीन को पीछे की तरफ धकेलते हैं तथा बदले में जमीन हमारे पैरों को आगे की तरफ धकेलती है तो पीछे क्यों हड़ती है? जब तोप से गोला छोड़ा जाता है, तो एक बल गोले को आगे भेशता है, एवं उसके समान बल तोप को पीछे धकेलता है, इसलिए तोप पीछे हटती है जट हवाई जहाज और रॉकेट रॉकेट के नीचे की तरफ से निकलने वाली गैस की क्रिया के समान, उसके विप्रीत, प्रतिक क्रिया रॉकेट को अत्यतिक गती से आगे बढ़ाती है नली पाइप का उधारण जब फाइरबेन पानी की एक तेजधारा को निर्देशित करता है, तब वह इसके पाइप को काफी मस्बूती से पकड़ता है क्योंकि पानी के आगे बढ़ने की दिशा की क्रिया के कारण, उसके पीछे धकेलने की प्रतिक्रिया की संभावना अधिक होती है जब दो या दो से अधिक वस्तुएं एक दूसरे पर कारे करती हैं और जब तक उस पर कोई बाहरी बल कारेरत नहीं होता है, तब तक उनका कुल संभेग स्थिर रहता है इसको ही संभेग संदक्षन का नियम कहते हैं संभेग को ना कभी बनाये जा सकता है या और ना कभी नश्ट किया जा सकता है ये भी संभेग संदक्षन का सिध्धान्त कहलाता है माना की दो वस्तुएं जिनका द्रवेमान क्रमशाह M-A एवं M-B है एक दिशा में प्रारमभिक्वेग U-A एवं U-B से गतिशील है तथा उनका अंतिमवेग क्रमशाह V-A एवं V-B है गेंद-A के समवेग परिवर्तन की दर F-A-B बराबर M-A, V-A घटा U-A बटे T गेंद-B के समवेग परिवर्तन की दर F-B-A बराबर M-B, V-B घटा U-B बटे T गति के त्रीतिय नियम के अनुसार प्रतेक्रिया के बराबर तथा विप्रीत प्रतिक्रिया होती है इस प्रकार जब दोनों वस्तुएं टकराती हैं तब लगने वाला बल होगा F-A-B बराबर M-A-U-A जमा M-B-U-B टकर से पहले का कुल सम्वेग है तथा M-A-V-A जमा M-B-V-B टकर के बाद का कुल सम्वेग है जब वस्तुओं पर कोई बाहरी बल नहीं लगता है, तो दो वस्तुओं की टक्कर से पहले के समवेगों का कुल्योग टक्कर के बाद उनके समवेगों के योग के बराबर होता है समवेगों शब्द समवेग का पहुवचन है क्या आप जानते हैं, सर इजा की न्यूटन ने जणत्व तथा बल की अवधारणाओं के आधार पर सभी वस्तुओं की गती का वरलन किया तथा यह पाया कि वे संदक्षन के नियमों का पालन करती है जब किसी बिंदू काण पर लगने वाला कुल बल शून्न होता है, तब वह संद्वलन में होता है किसी निकाए में जब वस्तुओं विभिन वेगों से गती शील होती है तब ये पता लगाना मुश्किल होता है कि कौन सी वस्तू गती में है और कौन सी वस्तू स्थिर है। इस वाक्यांश को तकनीकी रूप से दूसरे शब्दों में कहें, तो भौतिकी के नियम हर जडित्विय आदर्श सिध्धान्त में समान होते हैं। अर्थात ये गलिलियो रूपान्तरण द्वारा सम्मंधित सारे फ्रेमों में समान होते हैं। गुरत्विहीन वस्तू जब प्रित्विय की चारों तरफ की कक्षा में नीचे गिरती है, तब न्यूटन के गती के नियम इन इस्थिती में ज्यादा प्रत्यक्ष होते हैं। गती का प्रथम नियम एक वस्तू तब तक स्थेर या गती शील रहती है, जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कारेरत ना हो। किसी वस्तू का द्रविमान उसके जड़त्व की माप है। घर्शन बल सदे वस्तू की गती का प्रतिरोध करता है। गती का द्वितियनियम किसी वस्तू के सम्वेग परिवर्तन की दर वस्तू पर आरोपित असन तुलित बल के समानों पाती एवं बल की दिशा में होती है। बल का ऐसा ही मातरक किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड वर्ग है। गती का त्रितियनियम प्रते क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। कुल सम्वेग हमेशा संदक्षित रहता है। बल का त्रित किलोगो, भी जुणित बल के समानों है। क्वेशा विशा था की बल र्लाग, प्रतिवर।